हाँ ठीक है, चल।
और 2 सब्सक्राइबर हम लोगों ने करा दिया, तो इन्होंने सब्सक्राइब कर लिया हमारे चैनल को।
राधा के मन में बस गए श्याम बिहारी।
बात कुछ ऐसा है, यहाँ पे फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी पूरी तरह से मना है, बट कोशिश करता हूँ कि थोड़ा बहुत शॉर्ट आपको लेके दिखा पाऊँ इंटीरियर का। बने रहिए ब्लॉग में, पकड़ा गया तो फ़ोन छीना जाएगा भाई। हेलो जी ब्यूटीफुल पीपल, तो आज है संडे और काफ़ी दिनों के बाद मैं एक निकला हूँ एक छोटे से राइड पे। तो चलिए पहले फ्यूल अप कराते हैं बाइक में, उसके बाद रुक के आराम से बातें करता हूँ कि कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं और कहाँ राइड करने वाले हैं। बेसिकली काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का राइड, तो बने रहिए ब्लॉग में। Hello beautiful people, this is Sonu Rajkumar and welcome back to my YouTube channel SRK ride. तो आज है संडे और आज हम लोग निकले हुए हैं एक छोटा सा राइड पे, और हम लोग थोड़ा बहुत आ गए थे दूर, उधर पे धूल इतना था कि क्या ही वहाँ पे इंट्रो शूट करते, तो सोचा थोड़ा दूर सफ़र कर लेते उसके बाद इंट्रो शूट करते। और यहाँ भी आए हुए तो बैकग्राउंड नॉइस इतना आ रहा है कि क्या करें। फिलहाल अभी रुके हुए थे पेट्रोल पंप के पास, यहाँ पे थोड़ा सा चाय वाय पीते हैं। करीबन 15 किलोमीटर के आसपास राइड कर लिया है। और हम लोग जा कहाँ रहे हैं, हम लोग जा रहे हैं raniganj shyam mandir जा रहे हैं विजिट करने के लिए आज, जो कि कुछ दिन पहले उद्घाटन हो चुका था। और टाइम 12 बजे के आसपास आरती होना है, तो हम लोग फटाफट निकलेंगे, बस एक चाय पीना और यहाँ से निकलेंगे। और साथ ही हमारे साथ हैं, देख सकते हो विप्लव भाई, और ये हमारी बाइक खड़ी रही, तो हम दोनों ही निकल रहे हैं राइड पे। आज निकले हुए काफ़ी दिनों के बाद। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को thank करना चाहता हूँ। फाइनली हमारे चैनल पे 1K subscriber complete हो गया है, तो उसके लिए thank you. Sunday था तो ऑफिस छुट्टी मार के हम लोग जा रहे हैं श्री श्याम जी का दर्शन करने के लिए, क्योंकि श्याम मंदिर का वहाँ पे उद्घाटन हुआ है और नया नया मंदिर बना है, तो सोचे चलो क्यों ना इसी बहाने राइड भी हो जाएगी और दर्शन भी करके आ जाएंगे। तो फ़िलहाल मैं और विप्लव निकला हुआ साथ में, देख सकते हो आरी पे है वो 350 पे, और मैं अपने रानी के साथ अभी निकल चुके हैं हम लोग। और अभी हम लोग हैं चाकदोला मोड़ पे, पांडेश्वर से करीबन आधा घंटा पहले निकला हुआ था, तो चाकदोला पहुंच गए हैं। और यहाँ से करीबन 10 या 12 किलोमीटर के आसपास होगा, और 15 किलोमीटर के आसपास हम लोग राइड कर लिए हैं ऑलरेडी। तो यहाँ से हम लोगों का स्टार्ट होता है मोटो ब्लॉगिंग राइड। और यहाँ पे मामा लोग हाथ दे रहे हैं, पता नहीं हम लोगों को भी रोकेंगे ना क्या। ज़्यादातर तो बड़े गाड़ियों को ही रोका जा रहा है फ़िलहाल। और ये मामा लोग बड़े गाड़ियों को ही रोक रहे हैं, चलो सही है। वैसे भी फिक्र नहीं है क्योंकि हम लोगों के पास बाइक का ऑल पेपर ओके होता है, कोई भी चीज़ का प्रॉब्लम नहीं है, तो हम लोगों को बहुत कम ही हाथ देते हैं। और सुपर बाइक तो है नहीं अपने पास जो लाउड साउंड होगा उसके वजह से हाथ दे। हाँ, बाकी यहाँ तक तो ठीक है। विप्लव आगे निकल गया है और इसका साइलेंसर का आवाज़ ना मेरे आवाज़ को बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब करेगा, तो इससे थोड़ा डिस्टेंस बना के चलते हैं, थोड़ा सा दूरी बना के चलते हैं ताकि मेरा साउंड आप लोगों को ज़्यादा मिल पाए। बाकी thanks कहना चाहूँगा आप लोगों को, हमारे चैनल पे 1K subscriber complete हो गए हैं कुछ दिन पहले, और जल्द ही हम लोग 1K celebration करने वाले हैं जिसमें 1K का एक केक काटेंगे। तो कुछ दिनों से प्लानिंग कर रहा हूँ, तो आज तो निकल गया राइड पे, देखता हूँ 1-2 दिन में जब भी होगा उसका भी ब्लॉग आ जाएगा। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले ब्लॉग आप लोगों को जल्दी से जल्दी मिल पाए। और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि मेरे ब्लॉग्स आपको कैसे लग रहे हैं, और कुछ सजेस्ट भी करना चाहते हो तो कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि क्या इम्प्रूव करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, कुछ लोकेशन आप लोगों के आसपास अगर कुछ नया है तो दिखाने लायक ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इस रोड में ना हम लोग पांडवसर से निकलने के बाद पूरा raniganj तक इतना धूल है इस रूट में, क्योंकि बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ हैं, OSOP है, कोल माइंस है और न्यू रोड सबका कंस्ट्रक्शन भी चल रहा है, उसके वजह से इस रूट में धूल कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलता है। और ये हमारे सामने से गया जावा डुअल साइलेंसर। भाई इसका साइलेंसर एक ऊपर नीचे लग रहा है मेरे को, ऐसे क्यों? यहाँ पे काम चल रहा है भाई, बाइकरों का लाइन लगी पड़ी है भाई, चल क्या रहा है हैं? यहाँ पे तो I think सारे KTM वाले ही हैं, लाइनअप हुआ पड़ा है पूरा राइडिंग गियर का। हमारा विप्लव भाई कहाँ चला गया? चलो इन लोगों को करने देते हैं इनका काम और हम लोग भी निकलते हैं आगे। तो हम लोगों ने अंडरपास क्रॉस कर लिया है। अरे भाई ऐसे हम लोगों को उधर से निकलना था, सामने से भी निकल सकते हैं, लेकिन हम लोग थोड़ा आगे जाके और टनल में निकल के यहाँ से जस्ट लेफ्ट ले लेंगे हम लोग और पहुँच जाएंगे raniganj मोड़। और विप्लव को थोड़ा आरी का शोरूम भी जाना है तो वापस आके शोरूम जाएंगे। और यार ये जब भी मैं राइड पे निकलता हूँ, छुट्टी मारने वाला दिन भी इतना कॉल आता है ना, इससे मैं परेशान हो गया हूँ यार, क्या करूँ। हर 2-2 मिनट में इतने सारे कॉल आते हैं कि क्या ही बोलूँ। खैर छोड़िए, अभी भी फ़ोन बज रहा है, उसको बजने दीजिए, मस्त उतरेंगे उसके बाद बात करेंगे। और अभी का अपडेट ये है कि हम लोग घुस गए हैं raniganj मोड़ में, पंजाबी मोड़ में। यहाँ से हम लोग सीधा raniganj के लिए निकल जाएंगे।
और काफ़ी ज़्यादा भीड़ होने वाली है इस रूट में, क्योंकि दो दो चीज़ चल रही है। एक तो मंदिर है और दूसरा विप्लव कहाँ रह गया,
कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये?
सॉरी ये दूसरा नहीं था, दूसरा ये कि raniganj में मेला भी चल रहा है। तो दोनों चीज़ों का भीड़ की वजह से थोड़ा बहुत तो यहाँ पे भीड़ होने ही वाला है। कहाँ रह गया भाई विप्लव, आजा जल्दी भाई। जितना पेट्रोल हम लोग चला के आके नहीं फूके उससे ज़्यादा तो इस ट्रैफिक में फूक देंगे यार।
बात तो सही है। <laughs>
तो फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं। ये है अंजना सिनेमा हॉल और इसके जस्ट इस साइड में राइट साइड से फिर घुसना पड़ेगा। ये वाला मंदिर है नया जो बना है। तो बस पहुंचते हैं फटाफट। किधर से जाना हो, ये वाला गेट है मंदिर जाने का। तो ये कुछ मंदिर है जी, Shree Shyam Mandir raniganj के नाम से गेट लगा हुआ है और क्या ही खूबसूरत लग रहा है भाई। चलिए आपको थोड़ा और अच्छे से दिखाते हैं। तो फाइनली जी ये है raniganj Shree Shyam Mandir और हम लोग पहुंच चुके हैं और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ है। तो थोड़ा देर में आपको दिखाता हूँ। पता करना पड़ेगा पहले कि अंदर कैमरा अलाउ है कि नहीं है। उसके बाद अगर अलाउ होगा तो अंदर का भी आपको व्यू एक बार दिखा दूंगा। और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्राउड है भाई, पार्किंग वगैरह का भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, बट फिर भी मैनेज हो जा रहा। आज थोड़ा कम भीड़ लग रहा है संडे की वजह से, हो सकता है शाम को या आरती के टाइम थोड़ा। बात कुछ ऐसा है, यहाँ पे फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी पूरी तरह से मना है, बट कोशिश करता हूँ कि थोड़ा बहुत शॉर्ट आपको लेके दिखा पाऊँ इंटीरियर का। बने रहिए ब्लॉग में, पकड़ा गया तो फ़ोन छीना जाएगा भाई।
बिहारी राधा के मन में बस गए श्याम बिहारी। अधर सुधारस मुरली राजे कहना रास रचाए। अधर सुधारस मुरली राजे कान्हा रास रचाए। कृष्ण रचैया राधा रचना प्रेम सुधा बरसाए। कृष्ण रचैया राधा रचना प्रेम सुधा बरसाए। प्रेम मगन हो सब ही बोलो, प्रेम मगन हो सब ही बोलो, जय हो बांके बिहारी। राधा के मन में बस गए श्याम बिहारी। राधा के मन में बस गए श्याम बिहारी। श्याम रंग में रंग गई राधा, भूली सुध बुध सारी। राधा के मन में बस गए श्याम बिहारी। राधा के मन में बस गए श्याम बिहारी। बोल मोर मुकुट बंसी वाले की सहारे की
जय जय जय
रानी की
जय
की नरेश की
जय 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 जय। ये है मंदिर का एक कोना में बैठा हुआ हूँ मैं, और यहाँ पे थोड़ा सा भीड़ कम हुआ है और थोड़ा सा कोऑपरेट भी कर रहे हैं अब गार्ड वगैरह, तो यहाँ से वीडियो करने में कोई एतराज़ नहीं है। आपको एक छोटा सा टूर दे रहा हूँ, ये देख लो। और अभी भी काम चल रहा है थोड़ा बहुत वेल्डिंग वगैरह का, जिसकी वजह से साउंड थोड़ा आ रहा है। अरे भाई रुक जा, देख सकते हो अभी भी यहाँ पे कुछ काम चल रहा है। तो यहाँ पे हम लोग आए थे और 2 सब्सक्राइबर हम लोगों ने करा दिया, तो इन्होंने सब्सक्राइब कर लिया हमारे चैनल को। फाइनली सब्सक्राइब हो गया भाई हमारा चैनल। और अभी टाइम हो गया है करीब 1 बज गए, 1:04। 1 बजे यहाँ पे जो गेट है यहाँ का बंद हो जाता है। अगर आप आए तो सुबह 6 बजे से आरती स्टार्ट होती है और 9 बजे तक, 12 बजे फिर एक आरती होती है, उसके बाद फिर से शाम को 6 बजे और फिर 9 बजे। अभी गेट देख सकते हो आप लोग बंद हो चुका है और ये दोबारा शाम को 4 बजे ओपन हो जाएगी। तो जब गेट बंद होता है तो सबको बाहर ऑब्वियसली निकाल जाता है। देख सकते हो इस तरह से गार्ड साहब हैं हमारे यहाँ पे और ये गेट बंद कर रहे हैं अभी फ़िलहाल। और ये अंकल यहाँ पे थे जो बहुत ही अच्छा भजन सुनाया हम लोगों को, और अंकल आंटी दोनों ही थे।
फाइनली जी यहाँ से निकल रहे हैं हम लोग, क्योंकि मंदिर का गेट हो चुका है बंद और ये पूरा प्रांगण, मंदिर प्रांगण का जो खाली कराया जा रहा है। तो फटाफट निकलते हैं यहाँ से। काफ़ी अच्छा टाइम रहा यहाँ का, आके दिल खुश हो गया भाई। आप लोग अगर आसपास हो तो एक बार विजिट ज़रूर करें इस श्री श्याम मंदिर को। बहुत ही प्यारा मंदिर बनाया भाई साहब, सच में। तो फाइनली हम लोग निकल चुके हैं श्याम मंदिर से और प्रस्थान कर रहे हैं अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन, जो कि जाना है रॉयल एनफील्ड का शोरूम। और मौसम थोड़ा सा रोमांटिक हो रखा है भाई, बारिश कभी भी हो सकती है। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा श्याम मंदिर का। मतलब आप फैमिली के साथ आ रहे हो और अकेले भी इंडिविजुअल आ रहे हो सिर्फ दर्शन करने के लिए, तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है आपको यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा आनंद आने वाला है। हम लोग तो ब्लॉगिंग करने के मूड में आए थे बट <laughs> कैमरा अलाउ नहीं कर रहे थे उस तरह, इसलिए थोड़ा सा कम फुटेज ले पाया अंदर का, लेकिन मज़ा काफ़ी ज़्यादा आया भाई। आज तो 4 सब्सक्राइबर बढ़ गए हमारे। और एक अंकल ने क्या भजन सुनाई भाई, गर्दा मचा दिया एकदम। उनका फुटेज लिया, उनके साथ मैंने सेल्फी भी लिया, वो Instagram में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन गजब का गाया। बस चलिए ठीक है, भजन के टाइम वो लोग दे रहे थे कैमरा करने के लिए, लेकिन ऐसे में सोच रहा था कि ब्लॉगिंग करूँगा तो वो लोग मना कर रहे थे। हाँ, चलिए जो भी रहा, ऑल टू ऑल सब कुछ ठीक ठाक ही था। यहाँ से हम लोग ले लेंगे राइट जी और निकल जाएंगे सीधा आरी के शोरूम पे। और यहाँ पे बारात, वाह वाह, चलो कोई ठीक है ना, कोई बात ना, ये भी अच्छी चीज़ है। हम भी नाच लें क्या? ओहे, तो ये है SG automobiles Raniganj, आरी का शोरूम। ये क्रॉस चिन्ह क्यों लगाया भाई, आना तो 1:30 बजे का आया, अभी देख सकते हो 4:33 हो रहा है। और अभी हम लोग यहाँ आरी के शोरूम से निकल रहे हैं। विप्लव का बाइक का काम ही इतना ज़्यादा था, उसके बाद ऐसा टाइम में आए कि लंच टाइम हो गया। फाइनली अब निकल रहे हैं भाई हम लोग यहाँ से। फाइनली निकल लिए हम लोग अपने घर की ओर। और जाने के टाइम किसी और रूट से आए थे और अभी किसी और रूट से जाएंगे, क्योंकि उस रूट में भाई साहब बहुत ही ज़्यादा धूल है। काश हम लोग आने के टाइम भी उसी रूट में आए होते तो मज़ा आ जाता, बट उस टाइम चलो जो भी हुआ ठीक है, छोड़ो हटाओ बात, निकलते हैं अब घर।
तो गुड इवनिंग है जी, मैं आ चुका था अपने घर और वीडियो एडिट करते के टाइम मुझे याद आया कि मैं तो वीडियो एंड करना भूल ही गया। तो फाइनली अभी ये वीडियो एंड करता हूँ। कमेंट करके बताना वीडियो में क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद।